Season five episode five start होता है और हैंक से मिलने उसके ऑफिस में वॉल्टर आया हुआ होता है। वॉल्टर को हैंक से पर्सनली बात करनी होती तो हैंक का जो पार्टनर होता है उसे वो एक्सक्यूज़ लेता है। फिर वॉल्टर बैठता है और बोलता है कि स्काइलर को बच्चे उसके पास नहीं चाहिए। उसे लगता है कि हम दोनों बैड पेरेंट हैं, इसलिए वो उसे दूर भेजना चाहती है। वो बोलता है कि वो मुझसे अब प्यार नहीं करती और ये सब बोलकर वो रोने लगता है। फिर हैंक को बुरा लगता है और वो उसके लिए कॉफ़ी लेने जाता है। तभी वो हैंक के ऑफिस में उसका हैंक का और मरी का जो फ़ोटो होता है उसमें एक ट्रैकर लगाता है और उसके इंटरनेट कनेक्शन पे भी एक डिवाइस लगा देता है, यानी कि वो ट्रांसमिट होता रहे। अब वो हैंक के ऑफिस में जो सब बातें हो रही है वो सब सुन सकता है। ये वॉल्टर के एक प्लान का पार्ट होता है। फिर वो नेक्स्ट लीडिया को उठा लेते हैं, उसे एक अंडरग्राउंड बंकर में लेकर आते हैं और उसे बोलते हैं कि ये जो स्क्रिप्ट है यही तुम्हें बोलना है, यानी कि अब वो डीए को कॉल करने वाली होती है। वो डीए को कॉल कर कर बोलती है कि मैं मेरे बैरल्स देख रही थी तब मुझे दिखा कि वह एक ट्रैकर जैसा डिवाइस लगा हुआ है, कि क्या तुम्हें इसके बारे में पता है? तो हैंक उसे बोलता है कि मैं तुम्हें इस सब के बारे में पूछ कर बताता हूँ, मैंने तो ऐसा कुछ भी नहीं लगाया। माइक, जेसी और वॉल्टर वहाँ सब होते हैं तो माइक बोलता है कि इससे ये फिक्स हो गया कि डीए ने वो ट्रैकर नहीं लगाया था, अब हम इसे मार देते हैं। जेसी उसके खिलाफ होता है तो वो सब वोट लेते हैं। वॉल्टर भी माइक की तरफ से ही होता है पर वो फिर वो उसे मारने वाले होते हैं। तभी वो हैंक की बातें भी सुन रहे होते हैं तो हैंक एक आदमी को कॉल करता है। वो एक दूसरे एजेंट से पूछता है कि क्या तुमने कहीं ट्रैकर लगाया है? तो वो बोलता है कि हमें वक्त नहीं था इसलिए हमने ट्रैकर लगाया है और वो भी बैरल के बाहर लगाया होता है। हैंक बोलता है कि कितने इडियट हो तुम, उन्होंने सब बैरल्स पर ट्रैकर लगाए होते हैं। अब उनके पास प्रॉब्लम ये होता है कि अगर सब बैरल्स पर ट्रैकर है तो वो कौन से बैरल को लेकर जाएंगे। फिर लीडिया बोलती है कि मैं तुम्हें बहुत सारा methylamine ला सकती हूँ, वो ख़त्म ही ना हो इतना methylamine वो उन्हें दे सकती है। वो उसके लाइफ की सेफ्टी के लिए डर रही होती है तो वो वॉल्टर से एक डील बनाती है। वो उसे बोलती है कि तुम स्वेयर लो तुम्हारे बच्चों की कि तुम मुझे कुछ भी नहीं करोगे जब मैं तुम्हें ये इन्फॉर्मेशन दे दूंगी methylamine की। तो फिर वॉल्टर उसे अश्योर करता है और फिर वो एक मैप दिखाती है। वो बोलती है कि एक ट्रेन आती है, वो चाइना से आती है और इंडस्ट्रियल यूज़ के लिए methylamine और केमिकल्स ले आती है। जब वो आती है तो वो तुम्हारे स्टेट से ही आती है और वहाँ एक डेड जोन है, यानी कि उनका कांटेक्ट किसी से भी नहीं होता। अगर तुमने उस एरिया में उसे लूट लिया तो किसी को भी कभी पता नहीं चलेगा। तुम्हें बहुत सारा methylamine तुम वहाँ से निकाल सकते हो। नेक्स्ट सीन में हैंक और मरी बेबी से खेल रहे होते हैं। जब वॉल्टर जूनियर रूम से निकलता है और किचन में आता है, फिर वो कुछ लेकर फिर से चला जाता है। उसे वहाँ रहने में कुछ भी इंटरेस्ट नहीं होता। फिर नेक्स्ट सीन में हमें माइक, वॉल्टर और जेसी सब डिस्कस कर रहे होते हैं। माइक उसे बोलता है कि हम ये हाइस्ट नहीं पुल ऑफ कर सकते। जेसी बोलता है कि हम फिर से सूडो से कुक करना स्टार्ट कर देंगे।
पर वॉल्टर बोलता है कि हमने ये सब जो पैसे इन्वेस्ट किए हैं, ये सब इक्विपमेंट्स लाने के लिए ये सब किया है, तो ये सिर्फ methylamine अगर हमारे पास हो तभी हम कुक कर सकते हैं, ये सूडो के लिए नहीं बना। उन्हों उन्हें पैसे की ज़रूरत होती है। माइक बोलता है कि जो लॉकअप में लोग हैं उनके लिए हमें कुक तो करना ही पड़ेगा, वरना वो सबके नेम्स दे देंगे। फिर जेसी को आइडिया आता है और वो उन्हें शांत होने को बोलता है और फिर उन्हें कहता है कि अगर हम चोरी करें और किसी को पता ही ना चले तो। फिर वो प्लान बनाते हुए हमें दिखते हैं। वो रेल ट्रैक्स पर आते हैं और सब मेजरमेंट वगैरह वो ले रहे होते हैं। फिर वो एक टैंकर मंगवाते हैं और दो टैंक्स वो ज़मीन में रख देते हैं। एक टैंक में वो पानी भर देते हैं। उनका प्लान यह होता है, जब हम methylamine ट्रेन से निकालेंगे तभी हम उसमें पानी भी डाल देंगे। ये methylamine इतना ज़्यादा होने वाला है तो हमने जो पानी डाला है वो किसी को पता भी नहीं चलेगा। कंपनी अगर किसी को ब्लेम करेगी तो वो चाइना को करेगी, वो बोलेगी कि उन्होंने ज़रा फॉल्टी बैच भेजा था। ये सब करने के लिए, टैंक्स वगैरह लाने के लिए, पानी लाने के लिए वॉल्टर और जेसी टॉड की भी हेल्प लेते हैं। ये पेस्टिसाइड की टीम में काम करने वाला एक एम्प्लॉय होता है, इसका नाम होता है टॉड। वॉल्टर उसे ये चोरी हम कैसे करने वाले हैं ये सब बता रहा होता है। उसे ये भी बताता है कि हमारा काम यही है कि हम किसी से नोटिस ना हो। जब वॉल्टर घर आता है तो वॉल्टर जूनियर वहाँ आया हुआ होता है। तो वॉल्टर उसे बोलता है कि कुछ दिन तुम यहाँ नहीं रह सकते। तो वॉल्टर जूनियर और उसकी फाइट हो जाती है और फिर वो वॉल्टर जूनियर को फिर भी घर से निकाल देता है। स्काइलर और वॉल्टर फिर से डिस्कस करने लगते हैं। स्काइलर उसे बोलती है कि तुम मुझे बता रहे थे कि तुम्हें जो गिफ्ट मिला है उस आदमी ने तुम पर गन रखी थी और तुमने उसका ओपिनियन चेंज कर दिया। तो वो बोलती है जब वो दिन आएगा तो उस दिन इस घर में मुझे बच्चे नहीं चाहिए। नेक्स्ट सीन जो है वो हाइस्ट का है, यानी कि अब वो ट्रेन से methylamine चुराने वाले हैं। सॉल का एक आदमी माइक, जेसी, वॉल्टर और टॉड ये सब काम कर रहे होते हैं। जेसी और टॉड ट्रेन से methylamine निकालने का और उसमें वाटर भरने का काम कर रहे होते हैं। वॉल्टर कितना हमें methylamine चाहिए इसका वो अकाउंट रख रहा होता है। माइक सब पर नज़र रख रहा होता है और सॉल का एक आदमी भी वह होता है, वो ट्रैक्स पर अपना ट्रक लगाकर खड़ा हो जाता है। जब ट्रेन आती है तो वो उसे रुकने के लिए बोलता है। ट्रेन के इंजीनियर नीचे उतरते हैं, वो उससे बोलता है कि क्या तुम ट्रक के बारे में कुछ जानते हो और उनसे हेल्प लेता है। फिर जेसी methylamine निकालने लगता है। जब वो ट्रक स्टार्ट नहीं होती है तो वो इंजीनियर्स बोलते हैं कि हम इसे धक्का दे देते हैं। अब उनके पास टाइम कम रहता है। वो धक्का देने की कोशिश करते हैं पर उनसे वो धक्का नहीं दिया जाता। तभी वह एक आदमी आ जाता है, उसके पास एक मॉन्स्टर ट्रक होता है। वो आदमी उनसे बोलता है कि मैं तुम्हें इस ट्रक से हेल्प कर सकता हूँ। फिर वो उन्हें उस ट्रक को रेलवे ट्रैक से नीचे उतरने के लिए हेल्प कर देता है। अब ट्रैक्स पर वो ट्रक नहीं रहा तो उन्हें अब बहुत ही जल्दी करनी होती है, पर वॉल्टर उन्हें रुकने के लिए बोलता है। वो पूरा थाउजेंड गैलन्स होने के बाद ही स्टॉप करने वाला होता है। जब वो हो जाता है तब ट्रेन ऑलरेडी स्टार्ट हो चुकी होती है।
टॉड चलती ट्रेन से कूद जाता है, पर जेसी रेलवे ट्रैक्स के नीचे ही होता है, यानी कि ट्रेन के ट्रेन के नीचे ही होता है। जेसी फिर वही लेट जाता है। ट्रेन वहाँ से चली जाती है और जेसी बच जाता है। वो सब चीयर अप करते हैं, पर तभी एक बच्चा अपनी डर्ट बाइक लेके वहाँ खेलता खेलता आ जाता है। वो उनको देखकर वेव कर रहा होता है। टॉड को वॉल्टर ने पहले ही बताया हुआ होता है कि हम इस रॉबरी में कुछ विटनेसेस हम नहीं रख सकते, तो इसलिए टॉड डायरेक्टली उसकी गन ले आता है और उस बच्चे को शूट कर देता है। यही ये एपिसोड ख़त्म हो जाता है।